फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास सेवन्थ का चैप्टर ट्वेल्व, Ek Tinka. समझ रहे हो बच्चे, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है एक सूखा घास का टुकड़ा, उससे संबंधित ये कविता है। इसमें मैंने पार्ट दो बनाए हैं। एक पार्ट ए है जिसमें वर्ड मीनिंग और Very Short Question पढ़ रहे हैं, और पार्ट टू में हम शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। हम स्टार्ट करते हैं पार्ट ट्वेल्व के वर्ड मीनिंग। घमंड, घमंड मीन्स अभिमान। ऐठा, बच्चों एक ही मात्रा लगानी है ए पे। अभिमान से तनकर। मुंडेर, छत का किनारा, बालकोनी नहीं होती उसको कहते हैं। अचानक एकाएक, सहसा, झिझक, शर्म, ताने, उल्हाना, समझ, कह रही तेरी समझ ही इतनी है, यानी बुद्धि। मूठ, मूठ, इसमें चंद्र बिंदु लगा है, मेरे फोन में लग नहीं पा रहा था। मूठ कपड़े को इकट्ठा करके, सूती कपड़े को इकट्ठा करके मम्मी हाथ में लेकर उसकी एक गोला बना लेती है, फिर अपने मुंह की हवा से उसको गर्म करती है, फिर हमारी आँख पे लगाती है ताकि हमारी आँख में जो गिरा है उसे बाहर निकल आए। आपने देखा होगा ना अपनी रियल लाइफ में मम्मी दादी ये सब यही करते हैं जब हमारी आँख में कुछ डल जाता है, तो वही काम कविता में लोगों ने किया है। तो मूठ, इसे कपड़े की फा भी कह देते हैं, फा, और कपड़े को इकट्ठा करना। बेचैन, व्याकुल, दबे पांव, यानी भा-, भागी कैसे, चुपचाप चली गई। दबे पांव यानी किसी को पता ही ना चलना। अब तिनका क्या है बच्चे पूछते हैं, आजकल के बच्चों को ये भी नहीं पता। तो बच्चों तिनका सूखी घास का बहुत छोटा टुकड़ा होता है। अब हम इसके Very Short Question Answer पढ़ेंगे। पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस कविता के लेखक कौन है। बच्चों कोई भी चैप्टर पढ़ो उसके राइटर ज़रूर याद किया करें। तो इस कविता के लेखक अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओज जी हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, कवि कहाँ खड़ा था? तो कवि एक दिन घमंड से भरा हुआ अपने घर की छत की मुंडेर पर खड़ा था। मुंडेर मतलब किनारे पर। कवि के मन में क्या विचार आया? कवि के मन में यह विचार आया कि उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये अभिमान हो गया ना उसको। कवि के साथ फिर अचानक क्या हो गया? तो कवि की आंख में अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका गिर पड़ा। तभी तो कहते हैं अभिमान नहीं करना चाहिए। तिनका कहाँ से उड़कर आया था बच्चों? तिनका बहुत दूर से उड़कर आया था।
तिनका कहाँ आके गिर गया? तिनका कवि की आंख में आकर गिर गया। आंख में तिनका गिर जाने से क्या हुआ? तो आंख में तिनका गिर जाने से कवि बेचैन हो गया। अब बेचैन हो गया तो क्या दुखने लगी? आंख लाल होकर दुखने लगी। दबे पांव कौन भागी? दबे पांव कवि की घमंड ऐंठ भागी। उसे बड़ा गर्व हो रहा था, मेरे पास तो इतना पैसा है, देखो कितनी बड़ी कोठी है, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तभी उसका घमंड तोड़ने एक घास का छोटा सा टुकड़ा आ गया और उसकी घमंड भाग गई।